कैसे हैं आप सब लोग बहुत जादा excited होंगे और आज इस वीडियो के अंदर तीन most important points मैं आपके लिए लेके आया हूँ जो कि हम सब लोगों के लिए जानना बहुत जादा जरूरी भी है बहुत सारे लोगों के बीच में confusion भी जाती है बहुत सारे लोगों के सवाल भी जाती है तो हो सकता है कि उनके सारे के सारे सवाल और सारे के सारे जो confusion है वो भी दूर हो जाएगी और आज की जो एक latest update है वो भी complete यहाँ पर हो जाएगी पहला point है wallet to wallet नमबर टू दूसरा important point है हमारा data center को लेकर के और जो तीसरा most important point है यहाँ पर हमारे बहुत सारे जो founding members हैं अभी भी जो है customer में क्यों मने हुए हैं मुझे नहीं बता लेकिन आज आज आपको पता चल जाएगा आज हम तीन टॉपिक ऊपर जो है पूरी तरीके से आज हम discussion करने वाले हैं जो कि आपके लिए और हम सब के लिए जाना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो पहला point क्या है पहला point है wallet to wallet बहुत सारे बारे founding members ऐसे हैं जिनके पास multiple ID हैं और जिनके पास multiple ID होने के बावजूद भी कुछ ऐसी IDs हैं जो कि अपने बच्चों की ID हैं क्योंकि ऐसे बहुत सारे comments बहुत सारे messages और बहुत सारे calls हैं मेरे पास इसके regarding आती रहती हैं और आज भी बहुत सारे founding members हैं जो wallet to wallet का इंतजार कर रहे हैं सबसे पहले चीज तो यह है कि Acer ने काफी दिन पहले जो है बताया था कि हमारे एक wallet to wallet भी इसके अंदर option रहने वाला है क्या यह वाकई में हमारा option आएगा या नहीं आएगा बिल्कुल यह 100% सच है कि यह option आएगा लेकिन अभी नहीं है दूसी बात यह है कि अगर यह option आजाता है तो सबसे ज़्यादा फाइरा यहां पर किस तरीके से होगा और इसको हम किस तरीके से इस्तमाल कर पाएं यह तो सबसे बड़ी चीज यह है कि जिनकी पास multiple ID है और खास तोर से AC ID है जिनका minor में account है या छोटे छोटे बच्चों के account है जिनको आगे चलके ऐसा लग रहा है कि हाँ उनको उनका जो address है या उनका जो KYC है उनको approve करने में दिख्कत आ सकती है लेकिन उनकी ID पर अगर income generate होती है तो वो किस तरीके से वहाँ से withdraw कर पाएंगे यहाँ पर wallet to wallet का जो एक फाइदा रहेगा वो सबसे पहला फाइदा तो यहाँ पर भी हमें नज़र आता है यानि कि आपकी जो एक main ID है आपकी जो एक primary ID है जिसका आपका bank account से सही तरीके से attachment हो चुका है जिस ID पर आप सही तरीके से काम कर रही होंगे जिस ID पर आप अच्छी तरीके से business कर रहे होंगे अपना जो भी income है वो भी आसानी से withdraw कर रहे होंगे तो जो primary आपका account होगा उस primary account में आप अपने दूसरे account से यानकि दूसरे ID से अपना wallet to wallet आप transfer कर सकते हैं इसका दूसरा फाइदा एक और भी होगा कि for example अगर मुझे कभी भी किसी की help करनी हो या मुझे किसी से पैसा लेना हो या मुझे किसी को transfer करना हो और वो already अपने on passive के founding members हैं या फिर वो अपने on passive के customer हैं तो यहाँ पर हम एक wallet to wallet का भी यहाँ पर उनको transfer कर पाएंगे यह अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ होगी लेकिन हाँ जब भी हम wallet to wallet transfer कर पाएंगे तो कहीं न कहीं वो अपने bank account पर जो है कभी भी transfer कर सकते हैं यहाँ पर एक चीज़ यह भी यहाँ पर होने वाली है यह इससे दो फाइदे होने वाले हैं एक तो आपकी जो ID पर income generate हो रही है वो भी आप निकाल सकते हैं प्लस अगर मुझे आपको ऐसे ही कोई भी अगर help के माध्यम से या जरूरत के माध्यम से या मैंने आप से कुछ पैसा ले लिया है तो उसके माध्यम से भी आगर मुझे आपका पैसा वापस करना है तब भी हम इस wallet to wallet का इस्तमाल कर पाएंगी तो यहाँ पर पहले important चीज यह है कि आप जो इंतजार कर रहे हैं यह इंतजार आपका खत्म होगा लेकिन अभी नहीं थोड़ा सा वक्त लगेगा इसके अंदर क्योंकि हो सकता है कि मारा next जो cycle आने बाला है ओ connect का तो वहाँ पर यह हमारा wallet to wallet आजाए या फिर और भी थोड़ा सा आगे time लगे लेकिन यह हमारे पास जरूर आने बाला है वेट करिए थोड़ा सा और आपको wallet to wallet को जो transfer है इसको लेकर के जादा फिकर करने की जरूरत नहीं है बिकॉज यह option हमारे लिए इतना जादा फायदेमंद होने बाला है बहुत बहुत जादा जिसका हम सोच भी नहीं सकते अब दूसरा जो important point है वो है हमारा data center को लेकर के अभी आपको पता है कि हमारा जो exhibition हुआ था वहाँ से कितना बड़ा traffic यहाँ पर generate हुआ है बहुत बड़ा और हमारे नजाल सर और मुहमबत कमाल सर ने एक पूरा 5 दिन वहाँ पर पूर तरीक से महनत की है और मेरत करने का जो result है वो S मुफारे सर को जो है साफ साफ वहाँ पर दिख रहा होगा क्योंकि ये सारी चीज़र हमें तो दिखाई नहीं दे रही है लेकिन जिस तरीके से S सर बताते हैं कि नम्मर्स वहाँ पर multiple हो रहे हैं multiply हो रहे हैं तरीके से यहाँ पर बहुत बड़ा result देखने को मिल रहा होगा लेकिन यहाँ पर सबसे जादा जो load पड़ने वाला है वो है data center के ऊपर क्योंकि यही एक सबसे बड़ा आपका एक भंडार है और यहाँ पर ही सारे के सारी लोग जो है आएंगे यहीं पर सारा data store होगा और यहीं पर ही जगया जो है फिल होगी जैसे कि आपके घर के अंदर एक शादी होने वाली है किसी की भी आपकी ललकी की या लरका की और आपने वहाँ पर एक marriage hall वहाँ पर बुक कर रखा है पांसो लोगों का लेकिन गलती से वहाँ पर हजार लोग आ जाते हैं तो आप उनको कहाँ बिठाएंगे आप उनको कहाँ पर आप उनकी विवस्था करेंगे तो इस तरीके से जो हमारा data center है वो data center जहाँ पर कम पढ़ता नजर आ रहा है जैसा कि हम एक बहुत बड़े data center के तरब जो है move कर रहे हैं हम एक बहुत बड़े data center के तरब इसलिए move कर रहे हैं क्योंकि हमें जिस तरीके से ये traffic आता हुआ नजर आ रहा है हमारा ये data center है ये कम पढ़ जाएगा बिल्कुल ऐसी बात तो आगे आने वाले time के अंदर ऐसे बहुत सारे हमारे customer आने वाले हैं जो billions में customer आने वाले हैं तो हमें बहुत सारे जो है इस data center को हमें एक move करना पड़ेगा एक दूसरे एक से तीसरे एक से चौथ एक पर पांच में हमारे पास एक से जादा data center होंगे तब ही हम इस पूर एक अच्छे तरीके से full traffic को जो हाँ समाल सकते हैं otherwise होता क्या है कि यहाँ पर हमारा जो एक system होता है वो कही न कही hang होने की समभावना बढ़ जाती है फिस system जो है रुक जाता है फिस system धीरे धीरे काम करने लगता है तो यहाँ पर यह दिक्कत ना आए इसलिए यहाँ पर technical तरीके से जो चीज़े बहुत जादा जरूरी है यहाँ पर traffic लाने के लिए और traffic को manage करने के लिए और traffic को समालने के लिए वो सबसे जादा जरूरी चीज़ पर काम कर रहे है हमारे एस सर और उनकी टेक्निकल स्टाफ तो इस तरही केसे यह जो डाटा सेंटर है यह हमारा एक main part होता है किसी भी IT सेक्टर की company का क्योंकि अगर यह डाटा सेंटर सही तरीके से manage नहीं हो पाया तो कहीं न कहीं हम जो ट्रैफिक को gain नहीं कर पाएंगे हम ट्रैफिक को नहीं ले पाएंगे आपको बहुत साथा excitement होनी चाहिए अंदर से विकाज हमारा एक बहुत बड़े डाटा सेंटर के तरह हम जो है move कर रहे हैं और यही एक progress की दिर दिर निशानिक होती है जो तीसरा most important point है वो है हमारा बहुत सारे हमारे जो customer है I mean बहुत सारे हमारे जो founding member है वो as a customer बे जो है अभी भी register है ऐसे मेरे पास दो तिन comment भी आये हैं और एक दो लोगों ने मुझसे call करके भी पूछा है तो मैंने उनको बताया था कि आपको इस तरीके से करना है तो अगर आप अभी भी as a customer बे रेजिस्टर है तो प्लीज आप अपने आपको चेक करिए आपके ecosystem के अंदर जितने भी founding members हैं जितने भी आपके users हैं जितने भी आपके उस panel के अंदर लोग नजर आ रहे हैं उन सभी को एक बार आप चेक करिए कि आपके कहीं वो लोग as a customer तो रेजिस्टर नहीं हो गए हैं क्योंकि अगर as a customer रेजिस्टर हो गए होंगे तो उनको सारे की सारे जो एक profit है जितनी भी company के तरब से benefits है वो उनको कैसे बिल पाएंगे इसको check करने का सबसे आसन तरीका यह है कि जब वो अपना ecosystem on करते हैं तो वहाँ पे उनको 107 O coin की जगा cable 10 O coin ही नजर आने वाले हैं सबसे पहला पहचान तो यही है सबसे पहली पहचान तो आपकी यही है कि 10 O coin ही नजर आने वाले है दूसरी सबसे बड़ी पहचान यह है कि जब आप profile पे click करेंगे तो वहाँ पे आपको delete option वहाँ पे नजर आने वाला है delete option अगर आ रहा है तो आपका जो account है वो customer में create हो गया है और अगर आपको customer में create हो गया है और आप एक as a founding member है तो आपको वहाँ से जाकर delete करना पड़ेगा यह दो main identification है दो main पहचान है अगर इन दोनों पहचानों को अगर आप अपने ecosystem में देख रहे हैं यह दोनों चीज़ां आपको ecosystem में नजर आ रही हैं तो आप यूँ समझे कि आपको account delete करके दूसरा account बनाने की जरूत है इसके लिए आपको back office में जाना है और वहाँ जाकर के navigate to OES पे जाकर के click करना है और फिर वहाँ जाकर के आपको अपना फिर से दुवारा से registration करना है as a founding member वहाँ पे आपका registration आसानी से हो जाएगा और जब यह हो जाएगा तो आपको वहाँ पे 97 डॉलर जो है वहाँ पे नजर आएंगे plus 10 and 107 डॉलर वहाँ पे जो आपको नजर आएंगे तो आप समझ जाना कि आपका account अच्छी तरीके से as a founding member वहाँ पे clear हो चुका है तो अपने आपको जरूर चेक करें क्योंकि यह चेक करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है कहीं बात में ऐसा हो कि सब कुछ हो जाए और आप बात में फिर कहने लगा कि मुझे तो पता ही नहीं था इसके बारे में तो इसलिए अपने आपको जरूर चेक करें तो यह थे हमारे